हेलो स्टूडेंट कैसे हैं तो आज की जो वीडियो है वो है सेमिस्टर वन वाले बच्चों के लिए और यह वो स्टूडेंट है जो अभी कॉलेज को समझना स्टार्ट कर रहे हैं बुक्स का मैसेज आ रहा है सोल वाले बच्चों को नोन कॉलिज के अंदर अभी क्लास लगने स्टार्ट हुई है रेगुलर के अंदर स्लीबर्स खतम होने वाले को आ गया है इंटर्नल भी स्टार्ट होने को आ गया है लेकिन स्टूडेंट को न समझ नहीं आ रहा है यार इतनी जल्दी जल्दी कैसे हो रहा है हो क्यों रहा है इतनी जल्दी लाइफ में इतने फास्ट तो नहीं थे हम जितना फास्ट कॉलेज वाले लेके समझ रहे हम तो उसी से रिलेटिट आज की वीडियो है सर इस वीडियो के अंदर अगर हम वीकॉम समिस्टर वन की बात करें तो सबसे पहले मैं टाइम की बात करता हूँ आपके एक्जाम टाइम की बात करता हूँ आपका जो एक्जाम है ना दिसंबर एंड में मैं मान के चल रहा हूँ कि स्टार्ट हो जाएगा अभी टेंटेटिव डिट्शिट जो भी है आया हूए है तो दिसंबर एंड में जन्वरी फॉर्स्ट में स्टार्ट हो जाएगा ठीक है सबसे पहले सर आपके पास ऑक्टूबर में जो चल रहा है कितने दिन और सर दिसंबर के मन्थ में मात्र 30 डेज और आपके हो गए 70 डेज और सतर दिन और चैलेंज है हमारे पास सर साथ सबजेक्ट जो सारे सबजेक्ट अपने आप में बहुत ही important है अब यहाँ पे कुछ बच्चे जो CA foundation की तैयारी कर रहे हैं या CS की तैयारी कर रहे हैं या CMA की तैयारी कर रहे हैं number one कुछ बच्चे extra curriculum के अंदर या फिर आपका computer से related कोई भी course कर रहे हो मैं आप सभी को कहना चाहूंगा के फिलहाल के लिए आप इन पे उतना focus मत करिए जितना आप पहले focus करके चल रहे थे आपको अपने becom के उपर भी focus करना पड़ेगा सर becom का जो syllabus है ना वो बहुत ज़्यादा कर दिया गया है NEP के अंदर तो जितने बच्चे regular के हैं non college के हैं आपको पता भी नहीं चलेगा आपके paper आ जाएंगे date sheet आई चुकी है और इसके बाद roll number आ जाएगा आप center पे जब paper देने जाओगे तो यार बहुत जल्दी बहुत कुछ हो गया तो this is right time के आप alert हो जाओ alert होने के साथ कैसे किस subject की तयारी करने है वो सारे चीज़े भी समझो तो अभी basically आपको सारे चीज़ों का knowledge नहीं है school के अंदर तो tuition starting से लग जाता था हमारा 12 के बाद और teacher सारे चीज़े बताते जाते थे starting से लेकिन अब कही ना कही एक communication teacher से gap आ गया है क्योंकि हम college में चले गए हैं और साथ के साथ हमें लगता है कि यार हम self practice कर लेंगे और कहीं न कहीं ऐसा environment भी बना हुआ है कि यार यहां पे तो तु बस ये कर लियो पास हो जाएगा इस तरीके से तो आज हम इन सभी बातों पे चर्चा करेंगे कि सर किस तरीके से basically मैं आज आपको एक study plan और कैसे पढ़ा जाए हमारा financial account को उसके उपर चर्चा करते हैं तो सर financial account की बात करें तो हमारा financial account जो FA है जो हमारा है financial account उसका पूरा का पूरा syllabus मैंने और पूरा एक plan तयार कर लिया है कि how to study हमारे total 5 unit होते हैं हर एक subject के अंदर पढ़ने का क्या तरीका होना चाहिए वो सारी बाते हम इस वीडियो के अंदर discuss करेंगे तो सर सबसे पहले हम बात करें first unit का तो first unit जो है unit ये हमारा 15 marks का है unit number 2 जो है ये हमारा 20 marks का due ने design किया हुआ है unit number 3 भी 20 marks का unit number 4 25 marks का unit 5 भी 20 marks का सर इन सभी में हमें कौन से chapter को पहले pick up करना चाहिए किस तरीके से study करें क्योंकि बच्चे ने अगर ये वाला chapter उठा लिया महिना निकल जाना है लेकिन समझी नहीं आएगा ये खतम नहीं हो रहा फिर बच्चा क्या करेगा इस वाले topic को उठा लेगा फिर से दिक्कत आ जाएगी तो हमें मैं आपको जो ये plan बताने जा रहा हूँ आपके 11-12 को base को ध्यान रखते हुए कि 11-12 में आपने कौन से chapter करे हुए हैं उसी के accordingly chapter को pick up करें ताकि आपका syllabus भी खतम हो जाए और आपको इस subject के अंदर interest भी आने लगे तो चलिए sir अगर हम देखते हैं तो हमें सबसे पहले हमें overview दे देता हूँ unit 1 के अंदर कहता है theoretical framework and accounting process यानि कहीं न कहीं ये theoretical chapter है और इसके अंदर हमें क्या-क्या understanding करने को कहा गया है कहा गया है कि आप assumption and principle को पढ़िए जैसे going concern, full disclosure prudence principle, maternity principle या फिर आपका business entity वो समझे उसके बाद बोला गया है कि what is the accounting standard या फिर इंडियेस जो कि अभी अभी आए अभी बहुत पहले से आ गया है लेकिन syllabus में अब दिखने लगा है तो ये है क्या इसकी understanding लीजिए third IFRS या gap की बात करें तो ये क्या है इसकी understanding लीजिए और GST के entry basic terms और इसके input set of वगेरे की entry आपको समझना होगा तो ये basically theoretical part है और ये बहुत अच्छी चीज है कि आपका इंटर्ड्यूस किया गया है क्योंकि आप become के बाद अगर कोई ऐसा course करते हो future के अंदर international course तो ये बहुत help करता है chapter ये सारे chapter उसके अंदर MCQ में questions पूछे जाते हैं तो ये 15 नंबर का रखा गया है ज्यादा marks का नहीं है तो यानि theoretical question तो पक्का है अब paper कैसा आता एक बार मैं वो बता दूँ आपको फिर हम इसके उपर चर्चा करते हैं sir paper कैसा आएगा आपका sir question paper कैसा बनेगा sir जो questions paper बनेगा ना मैं आपके सामने questions paper number question number one question number two question number three question number four and question number five बस पांच ही questions आएंगे आपके paper में इस बात का ध्यान रखिएगा इससे ज़्यादा नहीं आने वाला तो sir इसके अंदर ऐसा रहेगा कि इसके अंदर a part, b part और में a part और b part इस तरीके से आपका ये question बनेगा आपका जिसके अंदर theory वाला portion cover किया जाता है question number two में भी a part, b part three से question बनेगा आपका a part, a part ही होगा और a part क्योंकि बड़े chapter है final account और npu के अंदर basically choice आएगा unit number four इसके अंदर a part, b part और in fact c part भी हो सकता है और a part, b part, c part और ये computerized accounting से बना दिया जाएगा तो overall देखा जाए तो इस तरीके से आपका paper design होने वाला है मैं last year का एक बार आप से discuss कर लेता हूँ, मैं 10 year देख लेता हूँ मिर पास अगर पढ़ा हुआ है पढ़ा हुआ तो होना चाहिए हमारे पास 10 year है ये देखिए मिर पास last year का last year का paper भी इसमें incorporate है जो कि मैंने पूरे अच्छे से इसमें design किये थे सारी चीजे आपके rule and debit credit सारे charts वगेरा सब कुछ डाले थे ये 10 year है basically सभी बच्चे लेंगे आगे चलके तो इसमें मैं paper थोड़ा सा overview अगर मैं last year का solution भी डाल दिया इसके अंदर ऐसा नहीं कि आपको पता चल जाएगा 2023 के अंदर जो fab March में paper हुआ था उनका fab और March में हुआ था लेकिन आपका gen में ही paper हो जाएगा December end में तो सर इसमें पहला question ए part theory था सर इसी के साथ साथ देखा जाए इसके अंदर जो दूसरा questions आया था यह पूरा theory था दूसरा question जो आया था वो पूरा का पूरा AS10 inventory और उसके उपर था जो तीसरा question आया था पूरा final account आया था बिल्कुल वैसे ही unit wise जैसे मैं बोल रहा हूँ और जो चौथा question आया था मैं तो पढ़ के बता रहा हूँ आप समझ जाएंगे इस बात को जो चौथा question आया था बिल्कुल branch department से आया था branch और department से आया था और जो हमारा पाँचवा question आया था कहां गया भाई सब पाँचवा question पाँचवा question पाँचवा question departmental, computerizing सबको थोड़ा सा mix करके बनाया गया था तो overall मैं बताना चाहता हूँ कि paper इससाब से design होगा चलिए आज आईए हमारे syllabus पे syllabus थोड़ी से video लंबी जरूर हो जाएगी लेकिन मैं सारी बातों को एक भी point में छोड़ना नहीं चाहता तो sir ये वाला unit समझ में आगे है 15 ठीक है मैं पहले किस में क्या है जा रहा है property, plant and equipment बोलके ये कोई ऐसा chapter नहीं है ये AS accounting standard का नाम है that is accounting standard 10 और जो है depreciation AS 10 को बार बार बताया जाता है बच्चों को बच्चों को दिमाग खराब हो जाता है sir property, plant and equipment कौन सा chapter आ गया कैसा chapter आ गया इतना बड़ा नाम है ये depreciation का ही दूसरा नाम है एक तरीके से समझिए इसमें आपको inventory जिसमें LEFO, FIFO, AS2 का आपको होगा मैंने live class में तो करा दिया है AS9 revenue recognition के एक revenue को कैसे recognize किया जाए कब हम revenue को लिखि लेंगे क्या rules है AS26 intangible assets किस तरीके से हम intangible assets का treatment करेंगे goodwill को कैसे write-off करना है patent को कैसे write-off करना है उसके उपर rule and regulation क्या है ये बताया गया है unit 2 में unit 3, final account और NPO final account वही ग्यारवी वाला इसमें partnership भी add हो गया और थोड़े से point और head हो गया है NPO आपने नहीं करा क्योंकि starting में ही slavers से हट गया था 12 में तो NPO जो है वो बिलकुल बिलकुल similar और same बोलूँगा मैं जो पहले 12 में था उससे advance रहेगा लेकिन आप लोगोंने किया नहीं होगा हाँ other यूनिवर्ड अदर जो board के बच्चे हैं जैसे UP board हो गया बिहार बोड हो गया जारकंट बोड हो गया पंजाब बोड हो गया केरला बोड हो गया वहाँ पे NPO होता था तो उन बच्चों को पता होगा किस तरीके से था यूनिट नमबर चार बिलकुल एक दम सबसे popular ब्रांच आज से पहले नहीं करा डिपार्टमेंटल नहीं करा AS19 Lease Leasing का क्या Concept है किराये पे जब मकान देते हैं तो Lease के अंदर हमें Balance Sheet में कब Assets को रखना चाहिए नहीं रखना चाहिए वो बताया जाता है Computerizing Accounting System Sir Computerize Accounting System में आपको बोला गया है कि आपने जितनी सारी बातें ये पढ़ी है इसको एक Accounting Software में कैसे पुट करोगे Accounting Software अगर मैं Accounting Software की बात करूँ Sir Accounting Software Sir ये Accounting Software क्या होता है Like Tally Like Busy Like आपका ERP बहुत सारे Market में नहीं नहीं Step हो गया बहुत सारे Software होते हैं Simple सा Example आप सभी ने Tally शब्द को सुसुना होगा तो Tally के अंदर किस परकार आप सभी का Entry बनाएंगे Company Create करेंगे Laser करेंगे वो सारी चीज़े कैसे करेंगे उसके उपर इसके अंदर बताया जाता है कि बस सीखना है Basically आप इसको बहुत आसानी से सीख सकते हो लेकिन इसके लिए आपके पास Computer होना थोड़ा जरूरी है जिनके पास Laptop है वो जल्दी सीख जाएगा जिसके पास Laptop नहीं है वो बार-बार भूल सकता है इस बात का ध्यान रखें तो ये Overall सर मुद्दे की बात अब हमें पहले कौन सा Chapter पर पिक करना चाहिए ये तो समझ में आ गया ये तो हम First Day से देखते आ रही ये हमारा सले बस है लेकिन हमें करना कैसे चाहिए मैं Numbering लिख रहा हूँ सबसे पहले उसी को Choose करने तो आसानी होगी Number 1 पे ये Number 2 पे आपको Choose करना चाहिए That is ये पहले आपको ये खतम करना चाहिए फिर ये Number 3 पे आपको खतम करना चाहिए ये Number 4 पे जो आपको खतम करना चाहिए कहां गया, कहां गया, कहां गया Number 4 पे हमें करना चाहिए That is Branch Number 5 पे हमें करना चाहिए Departmental यही कर लेते हैं, चलिए 5 पे नमबर 6 पे नमबर 7 पे इसी सीक्यमेंस में फॉलो करिए तो आपका जो है फ्लो बनता जाएगा, नमबर 8 पे नमबर 9 पे नमबर 5 पे नमबर 10 पे यह यूनिट फॉलो करना है और number 11 पे सबसे last में ये unit follow करना है अब sir किस unit में हमें कितना time लगना चाहिए क्योंकि हम करने बैठे आपने बोला number 1 पे ये करी है और पता चला दो मेहने इसी chapter में निकाल दिये तो वो भी ठीक नहीं है तो उसके लिए भी मैं mark कर देता हूँ कि किस unit को किस हिसाब से करना चाहिए ओके sir जो ये number 1 पे है इसके 7-7 लिखता जा रहा हूँ इसमें ज़्यादा से ज़्यादा आप 5 days लेजिए 5 दिन इससे ज़्यादा मत लीजिएगा 5 दिन स्टार्ट करिये मैं समझ सकता हूँ आपका college स्टार्ट हो चुका है college में time नहीं मिलता या फिर कुछ बच्चे ऐसे हैं जो कि अभी सोची रहें पढ़ने को तो sir आपके पास time है पढ़िए और सिर्फ एक ही focus रखिए कि इस first semester को निकालना है मेरे पास बच्चों के ना query आते हैं sir first semester पता ही नहीं चला सारे subject में ER आ गए इसमें fail हो गए percentage नहीं बना मैं सूच रहा हूँ अगले साल फिर से first year कर लो तो वो नववत आपके साथ ना आए ऐसी कोई situation आपके साथ ना आए इसलिए मैं कह रहा हूँ कि अभी से aware रही है अभी से पढ़िये ठीक है समय पता भी नहीं चलेगा तो यह पांच दिन मैं green marker से कर रहा हूँ that is a five days लगना चाहिए आपका number two पे हमने करा था depreciation depreciation के अंदर four days लगाना है आपको ठीक है four days number three पे inventory sir दो दिन जितने दिन में हो सकते हैं chapter genuinely वो मैं बता रहा हूँ number three के और number four पे इसमें भी sir पांच दिन लगा है इसमें भी कितने दिन लगा है पांच दिन लगा है मैं circle करता जा रहा हूँ sir departmental में चार दिन लगा है इसके अंदर ठीक है number six पे AS9 sir इसे एक दिन में खतम करें और इसे भी एक दिन में खतम करें तो आप टाइम देखिए चार दो छे छे के बाद सबसे पहले मैं पूरे पहले एक बार लिख लेता हूँ फिर टाइम मैं इसके अंदर डिसाइड करूँ है इसके बाद sir हमारा आ जाता है AS19 sir इसके अंदर आपको दो से तीन दिन तीन दिन मानके चलिए अच्छी से पढ़के जाईएगा सवाल जरूर पूछा जाएगा इसमें से ठीक है AS19 इसके बाद इसके अंदर आपको कम से कम कम से कम मैं मानके चल रहा हूं कि आपको 15 दिन देने पड़ेंगे इसलिए लास्ट में रखा है मैंने इसके अंदर भी जादा लगी का वैसे मैंने कम कम टाइम लिया है इसको पढ़ने के लिए जनरली कोई देता नहीं है टाइम लेकिन मैं फिर भी कहूंगा इसमें पांच दिनों का समय दीजिए इसके बाद सरकंपार कम्पुटराइज सिस्टम जो लास्ट में करेंगे इसमें दोस दिन का टाइम दीजिए आप पढ़ने के लिए बस पढ़ 38 दिन हो गए और 38 के बाद 5, 38 और 5, 43 दिन, 43 के बाद 4 दिन इसमें लगाना है 47 दिन और 3 इसमें 50 और 2, 52 दिन यानि कहीं न कहीं अगर हम सिस्टमेटिक तरीके से पढ़ें तो हम 55 डेज में कम्पलीट कर सकते हैं और हमारे पास सर टाइम कितना है 70 डेज अब इसके बाद आ है इसके अंदर क्योंकि फेस्टिवल का सीजन है और 12 पास किया तो अभी आपके अंदर क्रेज है कि भाया हमें दिवाली दशहरा या फिर बहुत सारे फेस्टिवल आप सेलिबरेट को चाहे बॉय हो चाहे गर्ल्स हो दोनों के केस में यह रहेगा तो मैं मान के चल रहा हू पचपन दन यह और मैं मान के चल रहा हूँ पांच दिन तो आप परवाद कर देंगे अपके फेस्टिवल में तो हो गए साथ दिन अब मातर दस दिन बसता है उस दस दिन के अंदर हम इसको रिवाइस कर सकते हैं ठीक है मैंने अपने पास लाइब सेशन में काफी चेप्ट के प्तिशन हो जाएगा और पियोरली हम भुक को फॉलो कर रहे हैं और तैन इयर के भी कुश्चन्स हम करवा रहे हैं ठीक है सर पढ़ने का क्या तरीका होना चाहिए कैसे पढ़ा जाए तो सबसे पहले आपको क्या करना है सर आपको बुक फॉलो करना है कोई भी दो बुक ह एक है आपका जे आर मोंगा प्लस एक है आपका बी के गोयल हुशन कुमार गोयल ठीक है मान लेते हैं इसमें से हमने फाइनल अकाउंट कंप्लीट कर लिया कोई भी जिनके पास बुक है फाइनल अकाउंट और लेटेस्ट बुक होना चाहिए ध्यान रखेगा पुरानी बुक सिर्थों के जिनके खृब करना जिन्दगी खराब हो जाईगी इसके अंदर प्लस इसके बाद हमें 10-0 कर मैं इसके बाद हमें क्या पिक करना है सरओ-तं इयर पिक करना है कि आills किताब के अंदर किताब के अंदर देखेंगे आपका जैसे फाइनल अकाउंट है आप टैनियर लेंगे तो पता चल जाएगा फाइनल अकाउंट में सारी की सारी चीजे जैसे होना था वो गीवन है सारा का सारा सिस्टेमेटिक मैंने एक वीडियो भी बना दिया सर टैनियर कौन सा लेना है आप टैनियर मार्किट में अविलिबल है लेकिन आप लीजिए सिवदास का वी कौम अनर्स का बच्चा उचाए प्रोग्राम का सर ये टैनियर कहां से लेना है आपको नियर बाए जो भी आपके नियर बाए दुकान है शॉप है तो सर ऐसा क्यों कर रहा हूं देखो जियार मुंगा से अपने फाइनल अकाउंट के कौश्चन कर लिए टैनियर में से पिछले पांस साथ सालों में इस कि शिवदास कि रीजा हुजा कि कहा गया नमबर आप इस नमबर पर कॉल करेंगे वैसे इनकी वेबसाइट भी है वेबसाइट से भी और कर सकते हैं बाकि नियर बाए जो भी शॉप बुक स्टेशनरी शॉप है मिल जाएगा वहां पर सिवदास का टैनियर बाकि मैं नमबर दे देता हूं अगर कोई दिक्कत आता है 701147630 यह रहा हमारा नमबर इनका नाम मिस्टर ग्रीज जी है ठीक है न मिस्टर ग्रीज जी है यह सभी बच्चे इसको इस तरीके से ले सकते हैं तो होफुली आपको हेल्प मिला होगा इस वीडियो से तो पचास से पच्पन दिन में हमें स्लिवर्स खतम करना है सारे स्लिवर्स को मैं यूटूब पे भी बहुत जल्दी जल्दी वीडियो डालने की डे रेगुलर डाल रहा हूं मैं कोसिस कर रहा हूं कि एक दिन में दो वीडियो भी आपके लिए हो जाए जो बच्चे पेड़ कोर्स में आना चाहते हैं आ सकते हैं जो बच्चे यूटूब पे पढ़ रहें पढ़ सकते हैं जो अधर ट्यूटर के पास पढ़ सकते हैं पढ़ सकते हैं मुद्धा एक ही है कंक्लूजन एक है बढ़ना स्टार्ट कर दो चाहे कैसे भी पढ़िये ठीक है तो मिलते हम next किसी ऐसे ही interesting आपके other subject जैसे business law है या फिर business organization management है उसके उपर हम इसकी वीडियो लिके आएंगे thank you so much मिलते हैं next video में